Hello guys and welcome to A2R motoride. तो आज के वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे रीज़न बताऊंगा जिससे आपको Honda Hornet 2.0 खरीदना चाहिए 160 सीसी कैटेगरी की बाइक को छोड़ते हुए। तो गाइस video में बन रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल नोटिफिकेशन के ऑल ऑप्शन को क्लिक करो। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन के ऑल ऑप्शन को क्लिक करें ताकि मेरे सारे वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। सबसे पहले रीज़न की बात करूँ तो यहाँ पर बहुत अच्छा लुक्स दिया जाता है आपको होंडा ब्रांड की तरफ से, जैसे कि आप वीडियो में देख ही सकते हैं। रियर प्रोफाइल भी आपको बहुत बल्कि मिलती है और बहुत बड़ी लगती है, फ्रंट से भी बहुत अच्छी लगती है गाड़ी और रियर से भी बहुत अच्छी लगती है। हॉर्नेट 2.0 बहुत बल्कि, मोटी और अच्छी मस्कुलर गाड़ी दी जाती है होंडा ब्रांड की तरफ से। जैसे कि आप देख ही सकते हैं यहाँ पर आपको अच्छा खासा लुक देखने को मिलता है, इंस्ट्रूमेंट कंसोल अच्छा आता है, बाइक में आपको अपसाइड डाउन फोक मिलते हैं ये गोल्डन कलर में और सब कुछ आपको प्रॉपर अच्छा दिया जाता है 180 सीसी कैटेगरी के हिसाब से। अब 180 सीसी कैटेगरी में ज़्यादातर बाइक आने नहीं लगी हैं, लेकिन 160 सीसी कैटेगरी के हिसाब से अगर अपन देखते हैं इसे तो बहुत बल्कि और बहुत बड़ी लगती है। अगर अपन एक्स ब्लेड से कंपेयर करो या फिर अपाचे से कंपेयर करें, जितने भी 160 सीसी की कैटेगरी के बाइक आते हैं उनसे तो बहुत बेहतर लगती है Honda Hornet 2.0। और हाईवे पर स्टेबिलिटी भी अच्छी खासी मेंटेन करती है, इसका वेट भी बहुत कम आता है और बाइक में आपको अच्छे खासे कलर कॉम्बिनेशन देखने को मिलते हैं। ब्लू कलर आता है, रेड कलर आता है, ब्लैक कलर आता है, मैट फिनिश में कलर्स देखने को मिलते हैं, इसलिए अच्छे खासे ऑप्शंस देखने को मिलते हैं। तो लुक्स में मेरे हिसाब से ज़बरदस्त रहेगी बाइक आपके लिए Honda Hornet 2.0। दूसरे रीज़न की बात करूँ तो यहाँ पर आपको देखने को मिलता है फुल डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल, जिसके अंदर आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी खासी मिल जाती है और ईजी टू रीड होता है, जैसे कि speedometer, odometer, trip meter, fuel gauge, gear position indicator, tachometer यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है, इंडिकेशन वाले इंडिकेटर। और यहाँ पर साइड स्टैंड इंडिकेटर भी आता है और इंजन चेक लाइट आती है, सारी की सारी नेसेसरी इन्फॉर्मेशन मिलती है। मोबाइल कनेक्शन के अलावा इसके अंदर आपको सब कुछ देखने को मिलता है। मोबाइल कनेक्टिविटी होनी चाहिए थी, लेकिन अब लेटेस्ट मॉडल में आने लगेंगे तो बहुत अच्छी बात होगी, होंडा इसे अपडेट कर देगा तो बहुत अच्छा होगा। तो इसका इंस्ट्रूमेंट कंसोल बहुत बड़ा रीज़न होता है इस बाइक को बाय करने का। तीसरा रीज़न है इसका सस्पेंशन सेटअप। फ्रंट में आपको अपसाइड डाउन फोक देखने को मिलते हैं जो कि बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव और बल्कि लगते हैं, बाइक को बहुत अच्छा अपील देते हैं और बाइक के लुक को इन्हांस करते हैं, जैसे कि आप देख ही सकते हैं। रियर में आपको मोनोशॉक देखने को मिलता है, लेकिन आपको फ्रंट में सस्पेंशन इतने अच्छे रहने की वजह से मैं रिकमेंड करना चाहूँगा, ये एक बहुत बड़ा रीज़न होता है इस बाइक को बाय करने का। चौथा रीज़न है इसका ऑल एलईडी सेटअप। आपको हेडलाइट एलईडी देखने को मिल जाती है इसके अंदर और टेल लाइट भी आपको एलईडी मिलती है और इसके इंडिकेटर्स भी आपको अच्छे क्वालिटी के मिलते हैं और वो भी एलईडी आती हैं, इसलिए ये बहुत बड़ा रीज़न हो जाता है इस बाइक को बाय करने का ऑल एलईडी सेटअप की वजह से। पांचवा रीज़न है इसके टायर। आपको टायर बहुत मोटे मिलते हैं इस बाइक में। सेगमेंट के हिसाब से देखें तो फ्रंट में आपको 110 सेक्शन का टायर मिलता है और इसका जो रियर टायर है आपको वो भी बहुत मोटा मिलता है 140 सेक्शन का। 17 इंच के अलॉय व्हील मिलते हैं, अलॉय व्हील डिज़ाइन भी आपको डिफरेंट देखने को मिलते हैं और इसके सेगमेंट में आपको सबसे अच्छे इसके मोटे टायर देखने को मिलते हैं। ये एक बहुत बड़ा रीज़न आता है हॉर्नेट 2.0 को बाय करने का। सिक्स्थ रीज़न बहुत बड़ा आता है, इस बाइक का इंजन इतना ज़्यादा स्मूथ आता है कि आपने होंडा यूनिकॉर्न चलाई होगी तो उससे भी ज़्यादा स्मूथ इंजन देखने को मिलता है, कहीं पर भी वाइब्रेशंस देखने को नहीं मिलते।
अगर आप इसे टॉप स्पीड पर भी रिकॉर्ड करेंगे, चलाएंगे तो आपको वाइब्रेशंस देखने को नहीं मिलते, तो रिफाइनमेंट लेवल्स बहुत अच्छे आती हैं इस बाइक की। तो ये एक बहुत बड़ा रीज़न आता है Hornet 2.0 को बाय करने का। सातवां रीज़न है इस बाइक की प्राइस। आपको होंडा ब्रांड की तरफ से एक सौ पचासी सीसी कैटेगरी में जो बाइक मिलती है इसकी प्राइस एक सौ साठ सीसी कैटेगरी के हिसाब से रखी गई है। एक लाख छत्तीस हज़ार एक शोरूम प्राइस पर आती है Honda Hornet 2.0, जो कि सिमिलर होती है Apache R T R one sixty four V के साथ। लेकिन अगर अपन दोनों को डिटेल में कंपेयर करें तो पावर फिगर्स आपको अपाचे के पेपर पे बहुत ज़्यादा देखने को मिलते हैं, लेकिन आपको टॉर्क भी ज़्यादा मिलता है, पावर भी अच्छी मिलती है Hornet 2.0 में, और क्वालिटी भी बहुत अच्छी आती है अपाचे के कंपैरिजन में Hornet 2.0 की। और बाइक की राइड क्वालिटी बहुत अच्छी मिलती है और इसके अंदर अपसाइड डाउन फोक आते हैं जो कि आपको अपाचे में देखने को नहीं मिलते। मेरे हिसाब से एक लाख छत्तीस हज़ार की एक शोरूम प्राइस पर बेस्ट बाइक रहेगी। अगर आपको परफॉर्मेंस ओरिएंटेड बाइक चाहिए, माइलेज अच्छा चाहिए और आपको अच्छी क्वालिटी वाला इंजन चाहिए, सब कुछ प्रॉपर अच्छा दिया जाए, मतलब इसके अंदर बिल्ड क्वालिटी से लेकर ऑलराउंडर बाइक चाहिए आपको अच्छा खासा पावर के साथ, तो आपके लिए बेस्ट रहेगी Honda Hornet 2.0। तो गाइज़ आज के video में मैंने आपको सात रीज़न ऐसे बता दिए जिससे आपको Honda Hornet 2.0 बाई करने चाहिए 160 सीसी कैटेगरी के बाइक को छोड़कर। तो गाइज़ आज के video में मैंने आपको ये सब बताया। आपको बाइक कैसी लगी आप कमेंट सेक्शन में बताना। तो गाइज़ इस video को लाइक करो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो और इस चैनल को सब्सक्राइब करो। आज के video में इतना ही, चलता हूँ, गुड बाय गाइस।